आज का ये जो पॉडकास्ट है, ये दिन का दूसरा पॉडकास्ट है बेसिकली, लेकिन थोड़ा सा अलग पॉडकास्ट रखूँगा मैं इसको। पॉडकास्ट ये है कि एक कन्फ्यूजन था मेरे Mind में, उस कन्फ्यूजन को मुझे एक्सप्रेस करने का मन किया, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसको एक पॉडकास्ट में कन्वर्ट कर दूँ। कुछ टाइम पहले की बात है कि मैंने ये सोचा था कि मैं spirtuality में पैसे नहीं डालूंगा और ना ही किसी से लूँगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक ऐसी चीज़ है जो पवित्र है और सुकून देती है। तो मैंने सोचा कि यार ये इसमें पैसा लाने की ज़रूरत नहीं है। कहीं ना कहीं एक इमेज बनी हुई थी मेरे Mind में कि पैसा लाना एक गलत चीज़ है spirtuality में। अब वो इमेज एक कस्टम बन रखा है यूट्यूब पे कि मतलब मेडिटेशन के नाम पे पैसे नहीं कमाने चाहिए, spirtuality के नाम पे पैसे नहीं कमाने चाहिए। बट धीरे धीरे जब मैंने इसको लॉजिकली इस कस्टम बिलीफ को देखा तो मैंने सोचा कि यार ये सही भी है या फिर मैं इमोशनल हो रहा हूँ। मतलब it's like totally my decision to do it और not do it. But ये confusion था, बहुत ज़्यादा बड़ा confusion था। मतलब ये पिछले दो तीन साल से चल रहा है मेरे Mind में, क्या करें इसमें, मतलब क्या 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 वो आ, क्या कर, करा जा सकता है इसमें। तो आ, काफ़ी सोचने के बाद एक बहुत बड़ी दुविधा और में मैं घुस गया। वो दुविधा मैं बताता हूँ आपको। मेरे पास इस समय तीन चीज़ें हैं जिसमें मैं पैसा बना सकता हूँ। नंबर वन है संगीत, नंबर टू है रिलेशनशिप कोचिंग, जिसमें मेरा आइडिया जो मैंने बहुत पहले डिस्कस किया था कि जो लोग ब्रेकअप्स इनका हो रखा है वो लोग, उन लोगों के साथ मैं तीन महीने के कोर्स में वेबिनार में जुड़ा रहूँगा और उनको हील करने में हेल्प करूँगा। क्योंकि वैसे देखिए आप हील तो कर नहीं सकते हो किसी को, लेकिन आज के ज़माने ज़माने में जब हर कोई मतलबी है और आपको कोई सुनना नहीं चाहता है और जो आपके जज्बातों को समझने वाला नहीं, आपके दोस्त आपके मुंह में दारू की बोतल डाल देते हैं और कोई फ़ोन भी नहीं उठाता, तो ऐसे में एक सुनने के लिए कान और बताने के लिए, क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है कि दो टाइप के लोग होते हैं इस दुनिया में। वो ये होते हैं कि एक होता है जो आपको बातें बता रहा है और बदले में आपसे सजेशन चाहता है, और एक है आपको बातें बता रहा है और वो सजेशन वजेशन नहीं चाहता है, वो बस आप उसको सुनो चुपचाप कि उसकी कहानी क्या है।
तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी सीख मिली थी मुझे ज़िंदगी में ज़िंदगी में अपने। कुछ टाइम पहले एक मेरी फीमेल फ्रेंड थी आ, आ, तो उसने मेरे को एक कहानी बताना चालू किया उसका ब्रेकअप चल रहा था। ब्रेकअप के टाइम बताती रही बताती रही बताती रही बताती रही मैं उसको सजेशन दिए जाऊँ अब ये कर अब वो कर वो फिर भी बताए जाए। वो सजेशन सुने ही ना। मैंने कहा क्या हो गया यार ऐसा? आदमी बता रहा है तो आदमी सजेशन ही तो चाहता है कि देखो पार्थ उसने ऐसा कर दिया मैं क्या करूँ? देखो पार्थ उसने ऐसा कर दिया मैं क्या करूँ? ठीक है तो मैं बता रहा हूँ कि भाई ये करो ये करो ये करो। फिर और ऑब्जर्व किया। फिर मेरा एक बैंड का अभी रिसेंटली एक मेरा बैंड का मेंबर है। आप विश्वास नहीं करेंगे एग्जैक्टली यही उसके साथ भी हुआ। उसने मेरे को बोला कि उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया। मतलब लड़की की बात बता रहा था कि मेरे को छोड़ के चली गई ये वो जो भी है। मैं उसको बताया जा रहा हूँ। मैंने आगे से ही पूछ लिया क्वेश्चन उससे। मेरे को आंसर पता था। मैंने कहा, एक बात बता यार, जब तू मेरे को बता रहा है तो तू क्या अपेक्षा रखता है कि मैं तेरे को सजेशन दूं या तेरी बातें सुनूं? उसने कहा, आप मेरी बातें सुनो, क्योंकि सुनने वाला कोई है ही नहीं दुनिया में। तो वहाँ से रियलाइज़ हुआ कि दो टाइप के लोग होते हैं। और आपको विश्वास नहीं होगा ये जान के, ये प्रॉपरली रिसर्च्ड है कि सिर्फ 20 प्रतिशत लोग आपसे सजेशन चाहते हैं, 80 प्रतिशत लोग आपको सुनाना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं कि भाई ये हमारे साथ हुआ है, हमारा ये दर्द है, मुझे ये फील हो रहा है, उसने मेरे साथ ये किया, उसने मेरे साथ वो किया, वो जो अंदर उसने जो कुछ भी उस लड़की ने या लड़के ने उसके साथ किया है वो बताना चाहते हैं आपको। तो ये दूसरा मॉडल था, रिलेशनशिप का मॉडल, जहाँ से हम पैसे बना सकते हैं। तीसरा मॉडल है आत्मज्ञान। ये जो मॉडल है ये बड़ा कमाल का मॉडल है। क्यों है मैं बताता हूँ। इसमें बहुत कुछ हो सकता है। इसमें हु एम आई की जर्नी हो सकती है, तीन से छः महीने का कोर्सेस हो सकता है कि आप मेरे साथ जुड़ें और हु एम आई करें और ये सब वेबिनार पे। और पर्सनली मैं, मुझे मज़ा भी आएगा कि लोग मेरे साथ जुड़ें, कि मान लो छः सात लोग हैं, वेबिनार में बातें हो रही हैं, इनर सर्कल हो जाएगा एक लाइक वेरी नाइस थिंग कि इनर सर्कल होगा एक, जिसमें सीरियस लोग भी आएंगे, because जहाँ पे लोग पैसा खर्चते हैं वहाँ पे लोग अटेंशन भी देते हैं, क्योंकि जहाँ पैसा है वहीं अटेंशन है। अगर आप आईफोन खरीद रहे हो तो आपका पूरे टाइम ध्यान रहेगा कि कहीं गिर ना जाए, स्क्रीन ना टूट जाए। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि पैसा डाल रखा है। फ्री का है तो गिर जाए, भाड़ में जाए, क्या करना। तो गिरना नहीं चाहिए, चोरी नहीं होना चाहिए। जितना हायर, जितना पैसा आप लगाओगे, डेढ़ दो लाख का फ़ोन लोगे उतना ही ज़्यादा अटेंशन होगी उसकी तरफ। डेढ़ दो लाख का लैपटॉप लोगे उतना ही वहाँ पे होगा। जितना ज़्यादा आप खर्च करोगे किसी चीज़ पे उतना ही ज़्यादा उसकी वैल्यू, मतलब कि ख़राब ना हो जाए या मतलब कुछ हो ना जाए, ऐसा मतलब आदमी का ध्यान रहता है उस वक्त। तो वैसे ही जैसे आप कोर्सेज लेते हो, जैसे मेरे से महंगा कोर्स कोई लेते हो आप, वो सब मैं अभी मैं कुछ बेच नहीं रहा हूँ तो I am not plugging anything, इसको प्लग बोलते हैं, बट मैं प्लग नहीं कर रहा हूँ अभी कुछ। तो लेट से कि आप मेरे साथ करते हो और मैं आपसे लेता हूँ एक हज़ार रुपये, आप कहोगे भाड़ में एक हज़ार क्या है, थोड़ा बहुत अटेंशन, पाँच हज़ार, अब आपकी अटेंशन हो जाएगी बीस परसेंट, बीस हज़ार रुपये, अब आपकी अटेंशन हो जाएगी सत्तर से अस्सी परसेंट, पचास हज़ार रुपये, अब आपकी अटेंशन जो है हंड्रेड परसेंट होगी मेरी तरफ। जो मैं कहूँगा वो करोगे आप। क्यों? क्योंकि पैसा जहाँ है भैया, इन्वेस्टमेंट करिए इतनी बड़ी, तो भैया होना चाहिए। तो अब सोचो ऐसे व्यक्ति को जो आदमी खर्चना चाहता है, सेल्स में जो सेल फनल होता है, आ, कई लोग यहाँ पे फनल के बारे में जानते हैं तो मुझे अच्छा लगा जान के। तो फनल होता है, उसमें क्या होता है कि एक फनल होता है जिसमें एक रुपए की चीज़ बेचते हो आप, वो एक रुपए की चीज़ होती है इंस्टाग्राम पे, फेसबुक फेसबुक पे आप बेचते हो। होता क्या है उसमें कि वो लोग लोग खरीद लेते हैं। तो कस्टमर को लगता है कि यार एक रुपए का बेच रहा है, कितना कितना चूत है <laughs> कि, कि एक रुपए का बेच रहा है, बेवकूफ़ आदमी। लेकिन एक्चुअली एक रुपए का वो इसलिए बेचता बेचा जाता है जिससे पहली चीज़ तो आपको एक ऐसा कस्टमर मिला है जो पैसे इन्वेस्ट करने के लिए रेडी है। क्योंकि दो प्रकार के लोग होते हैं, एक आदमी वो है जिसमें इंटरेस्ट नहीं है, एक आदमी वो है जिसमें इंटरेस्ट ज़्यादा है। अब दोनों को डिफरेंशिएट कैसे करोगे आप? फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे एड्स की बात कर रहा हूँ मैं, तो कैसे डिफरेंशिएट करोगे भाई? तो आपसे मैं पैसे मांगूंगा कि एक रुपये दो, तो आप क्रेडिट कार्ड निकालोगे, फिर पिन डालोगे या पेटीएम डालोगे, ओटीपी जनरेट करोगे, जो कुछ भी करोगे, लेकिन आप मेहनत करोगे, आप अपनी तरफ से एक्शन ज़्यादा लोगे, रैदर देन कि आप मेरे पेज पे आए, आपने ईमेल एड्रेस डाला और आप चले गए, उसके बाद जो पीडीएफ मिला आपको या वीडियो मिली आपने देखी तक नहीं, राइट? सो वो क्वालिफाई कर रहे हैं हम बायर्स को। सब्सक्राइबर और बायर में फ़र्क होता है। वंस अ बायर, एक बार आदमी अगर एक रुपये देने के लिए रेडी है आपको, तो वो बहुत जल्दी आपको हज़ार रुपये भी दे देगा, क्योंकि एक रुपये की बात एक रुपये की नहीं है यहाँ पे। इट इज़ नॉट अबाउट कि एक रुपये, इट इज़ अबाउट कि you are extracting buyers from the tsunami of Instagram and Facebook people. हाँ, इतने जो बड़ी समंदर है उसमें से आप सिर्फ ऐसा पानी उठा रहे हो जो अभी सीरियस है। तो पैसा खर्चना मतलब होता है कि अगर आपने किसी चीज़ पे पैसा खर्च कर दिया, समझ लो आप बहुत सीरियस हो, मतलब आप समझ जाओ कस्टमर बहुत सीरियस है और जितना ज़्यादा वो खर्च करता है समझ लो वो उतना ही सीरियस है। अगर वो दो लाख रुपए दे रहा है समझ लो भैया वो तो बहुत सीरियस है। अगर वो दस लाख रुपए दे रहा है तो वो उससे भी ज़्यादा सीरियस है। मतलब कह सकते हो कि एक मिडिल क्लास आदमी के जेब में पैसे नहीं हैं और वो पचास भी दे रहा है, पचास हज़ार भी दे रहा है, समझ लो कि भाई काफ़ी सीरियस है वो। तो एक तीसरा तरीका ये होता है कि आप पैसा यहाँ बना सकते हैं। अब दिक्कत क्या हुई? दिक्कत क्या है कि मेरे अंदर आ गया है वैराग्य। अब वैराग्य एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ है जो हर किसी को नहीं मिलती है, प्रदान नहीं होती है। ज़्यादा आप आत्मज्ञान के बारे में बातें करोगे तो वैराग्य प्राप्त होने लगता है। वैराग्य क्या होता है? डिजायरलेसनेस है ही नहीं, खत्म हो गया सब कुछ। सिंगिंग की डिजायर थी, अभी भी है, करता मैं अभी भी सब कुछ हूँ, गायकी वायकी सब मैं कर रहा हूँ, रियाज कर रहा हूँ, प्रैक्टिस कर रहा हूँ, सब कर कभी कभी करता हूँ, मतलब शोज़ भी करते हैं हम, सब कुछ करते हैं, बट मेरी वो वासना नहीं है, फेम फेम की नहीं है, नाम वाम की नहीं है, और मैं अपने दूसरे चैनल पे इतना एक्टिव भी नहीं हूँ। और तो लोग कहते हैं कि आप गायब हो गए। मैं गायब इसलिए हो गया क्योंकि मेरे अंदर कुछ बनने का कीड़ा ही नहीं है। तो अब वैराग्य एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, लेकिन वैराग्य जो है वो, वो हर जैसे कि इस दुनिया में हर चीज़ का एक नकारात्मक साइड होता है, सकारात्मक साइड होता है। तो वैराग्य का नकारात्मक साइड क्या है? सकारात्मक तो बहुत ऊंचा है, सकारात्मक तो ऐसा है कि आपको शेर बना देगा ये। गीदड़ की बिल्ली पैदा होता है आदमी, गीदड़ पैदा होता है आदमी, और आदमी को शेर बनना होता है, क्योंकि सोसाइटी का इतना प्रेशर है, इतना प्रेशर है जिसकी कोई हद नहीं है। इतना भयानक प्रेशर है सोसाइटी का कि आप निकल ही नहीं सकते इस जाल से। आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेवारियां डाल दी जाएंगी। लोग कहते हैं कि सर हम कुछ कर नहीं पाए तो क्या होगा, हम हम कुछ नहीं कर सकते, हम, हाँ, हमारे घर वाले और ये जो भी है, मैं अगर कुछ ज़िंदगी में कर नहीं पाया तो क्या होगा, ऐसे लोग बोलते हैं मेरे को। तो मैं उनको यही कहना चाहता हूँ, अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
क्योंकि in the grand calculation of this universe, in the grand magnitude of this universe, in the grand calculus of the universe, you being successful or a failure doesn't matter, because whatever you are in reality is 1 million times bigger than that. So whatever, जब आप, आपका बर्थ ही एक सफलता है, उसके बाद कोई और कुछ नहीं है। एक बच्चे का जन्म होता है, उससे कहा जाता है तुम कुछ नहीं हो, तुम कुछ करके दिखाओ, तुम कुछ हो के दिखाओ, तुम कुछ नहीं हो, कुछ हो के दिखाओ। लेकिन मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अगर ये अंडरस्टैंडिंग आ गई कि आपको कुछ करना ही नहीं है, क्योंकि करके कुछ वैसे भी नहीं होगा और नहीं करके भी वैसे कुछ नहीं होगा, क्योंकि जिसने किया है वो भी 30-40 साल में मर जाएगा और जिसने नहीं किया है वो भी 30-40 साल में मर जाएगा। और नेचर सोसाइटी की तरह बिहेव नहीं करता है कि जिसने किया है उसको सलाम ठोक रहे हैं और जिसने नहीं किया है उसको गालियां दे रहे हैं। ये नेचर नहीं करता है आपके साथ। अगर आप मरोगे तो नेचर वैसे ही बिहेव करेगा जैसा वो एक सफल व्यक्ति के साथ करेगा और असफल व्यक्ति के साथ करेगा, मतलब सलाम ठोकेगा आपको। मतलब नेचर चाहे आप कुछ करो चाहे ना करो, उसको नेचर को कोई मतलब, भगवान को कोई मतलब नहीं इससे। मतलब भगवान की दृष्टि में आपका सफलता, भौतिक सफलता का कोई वैल्यू ही नहीं है, कोई मूल्य ही नहीं है। भौतिक सफलता का मूल्य है ही नहीं एक्चुअली में। सोसाइटी का ये बहुत ही बड़ा गंदा इल्यूजन है कि हमें सबसे ऊपर उठना है। आप ऊपर नीचे जा ही नहीं सकते, आप पैदा ही ऊपर हुए हो और आप मरोगे भी ऊपर ही। You can not go below standard और up standards. There is nothing called at down standard and up standard. There is only one standard which is the supreme standard. उसी में आदमी पैदा होता है, उसी में मरता है, चाहे अंबानी हो चाहे कोई एक सड़क का भिखमंगा भिखारी, उसकी भी उतनी वैल्यू है यूनिवर्स के। तो जब आपको ये नॉलेज अंदर आ जाती है आपके अंदर कि कुछ करने से होगा नहीं और कुछ करोगे तो भी नहीं होगा, क्योंकि कुछ फर्क ही नहीं पड़ता। पहली चीज तो आपकी पहचान ही नहीं है वो। आप पहचाने जाते हो सोसाइटी में अलग-अलग नामों से, लेकिन एक्चुअली में आपकी पहचान जो है अगर वो पता चल जाती है आपको, तो आपको ये दिखने लगता है कि जो जिस चीज़ के पीछे मैं भाग रहा हूँ वो तो बहुत छोटी है, वो तो एटम से भी छोटी है, और एटम तो दिखता भी नहीं है, आज तक कोई देख भी नहीं पाया।
एटम से भी छोटी सफलता को मैं विशाल सफलता बनाए बैठा हूं अपने मन में, तो क्या करें? तो नहीं भी कर पाए, लोग कहते हैं हम नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा, नहीं भी कर पाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, कर लिए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। एट द सेम टाइम ऊर्जा को लगाओगे कहाँ, ऊर्जा को कहाँ लगाओगे? चलो ठीक है, नहीं करना कुछ, अब एनर्जी कहाँ लगाओगे? कहीं तो लगाओगे ना, क्योंकि एनर्जी अगर कहीं नहीं लगी तो एनर्जी नीचे से निकलेगी। जब आदमी कुछ नहीं करता तो आदमी शैतानी करता है। तो उस शैतानी से बचने के लिए क्या करोगे? तो जीवन में चुनौतियां होती हैं। जीवन की जो चुनौतियां हैं, हमारे पास कुछ नहीं, हमारे घर में पैसा नहीं, हमारे पास खाना नहीं है, हमारा ये नहीं, हमारा वो नहीं, एक चुनौती है। जब आपके पास खाना हो जाएगा तो एक और चुनौती आएगी, जब आपके पास बहुत पैसा हो जाएगा तो एक और चुनौती है। तो लाइफ में चाहे आप अमीर हो चाहे गरीब हो, चुनौतियां रहती ही रहती हैं। तो चुनौतियों से हम भागते रहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम ना हो, समाधान मतलब प्रॉब्लम आए ना, ख़त्म हो जाओ सब कुछ, प्रॉब्लम सारी ख़त्म हो जाए। और हर मोमेंट पे लाइफ में आपको प्रॉब्लम तो मिलेंगी ही मिलेंगी। तो प्रॉब्लम से दोस्ती क्यों नहीं कर लेते हम? और हम इसको ऐसे क्यों नहीं देखते हैं कि हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए? प्रॉब्लम अगर ख़त्म हो गई तो वो तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एक अमीर आदमी है, वो घर में बैठा हुआ है ना, उसके पास सब कुछ करके बैठा हुआ है, वो नीचे चार कारें कारें खड़ी हैं, चार बंगले बनवा लिए हैं, दुनिया में सबसे रिस्पेक्टेड रेप्यूटेड आदमी है। अब वो कमरे में बैठा हुआ, वो कह रहा क्या करें, कुछ है ही नहीं करने के लिए। और वही सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है कि जब कुछ है ही नहीं करने के लिए तब क्या किया जाए? क्योंकि कुछ कैसे, कैसे ऐसे थोड़ी हो सकता कुछ नहीं करोगे, कुछ नहीं करोगे तो थोड़ी होता है। <laughs> क्योंकि ये आप लॉ ऑफ एक्टिविटी के खिलाफ जा रहे हो। लॉ ऑफ एक्टिविटी ये कहता है कि you need to do the fucking activity, otherwise I will try to make you do it. और वो एक्टिविटी शरीर खराब कर सकती है आपका, नशा, कोकेन, दारू। तो खाली बैठ गए तो दारू, कोकेन, सेक्स, यही सब याद आएगा और वो खराब करेगा आपको। क्योंकि अपनी बीवी किसको अच्छी लगती है? हमें तो दूसरी की बीवियां अच्छी लगती हैं। हमें लगता है कि सारी लड़कियों के साथ हम संभोग कर लें। यह आपकी गलती नहीं है, ये ऊर्जा आपने इतनी ज़्यादा रख रखी है अपने अंदर कि वो ऊर्जा आप बाहर से ऊपर से निकालते ही नहीं हो बुद्धि से।
तो जब ये हुआ मेरे साथ, जब मेरे को वैराग्य की जो गहराई है वो जैसे जैसे मेरे जीवन में बढ़ती जा रही है, तो मेरे को एक रिपल्शन फील हुआ संगीत से। I am not interested to do anything at all. This is a huge problem because the only vikalp I have, the only option right now I have is to monetize whatever I love. I have vasana, only the highest vasana or the supreme vasana inside me is for spirtuality right now. Number one. मतलब वो नंबर वन पे आ गया है। लोग कहते हैं कि आप तो वासना मुक्ति की बातें करते हो, तो आपके अंदर खुद ही वासना है अध्यात्म को लेके, आत्मज्ञान को लेके, तो आप तो वासना मुक्त हो नहीं। मैंने कभी ये नहीं कहा कि वासना मुक्त हो सकते हो आप। आप वासना मुक्त हो ही नहीं सकते। मैं आज आपको बोलना चाहता हूं, आपको तीन गुणों में से एक किसी गुण की वासना अधिक रखनी होगी, और वो है सात्विक, राजसिक और तामसिक। अब सात्विक गुण क्या है? वो है आत्मज्ञान, मेडिटेशन, साधना। तो कोई एक चीज तो रखनी ही पड़ेगी, नहीं तो ऊर्जा कहां से निकालोगे भाई? ऊर्जा भी तो मिली है, प्रारब्ध कर्म भी तो प्रारब्ध बोलते हैं इसको, वो कहां से निकालोगे आप? तो कुछ तो करोगे, नहीं तो फिर पूरे टाइम तो दारू पीते रहोगे, क्या करोगे? और मान लो आपने कुछ क्रिएटिव कर लिया, संगीत में कुछ क्रिएटिव कर लिया, कॉमेडी में कुछ क्रिएटिव, नई पिक्चर बना दी, नया कुछ, जेम्स कैमरॉन की मूवी आ रही है, Avatar one, Avatar two, Avatar three, वो जो है वो एक निचले स्तर की वासना है। मैं और ऊपर की वासना की बात कर रहा हूं, क्योंकि संसारिक वासना है वो। ये जो वासना है ये संसारिक नहीं है। ये जो वासना है वो ऐसी वासना है जो आध्यात्मिक है, कह सकते हैं। तो एक तो पकड़ना ही पड़ेगा, चाहे तुम संसारिक पकड़ो, आध्यात्मिक पकड़ो, और इन दोनों को अगर तुमने नहीं पकड़ा तो तामसिक वासनाएं तुम्हें पकड़ लेंगी। तो अब सवाल आता है, क्या मैं दारू नहीं पीता, क्या मैं सिगरेट नहीं पीता, या फिर क्या मैं सेक्स नहीं करता, या मुझे इंटरेस्ट नहीं है? ऐसा नहीं है। लोग कहते हैं पूरी तरीके से तमो को छोड़ दो। तमो को पूरी तरीके से नहीं छोड़ सकते आप।
तो तामसिक को आपको तीन से चार परसेंट या पाँच परसेंट रखना पड़ेगा। पचानवे प्रतिशत आपका तामसिक है, ये खराब है। तो सेक्स करिए, लेकिन बैलेंस सेक्स वो होता है कि आप अपनी वाइफ के साथ कर रहे हो और उसके बाद आप बाहर आ गए, लेकिन आपका मन कर रहा है कि एक्स्ट्रा मैरिटल करूं, वो लड़की का ब्रेस्ट बड़ा है तो ज़्यादा मज़ा आएगा दबाने में, तो भैया वो फिर आप, आप समझ जाओ जिस दिन ये थॉट आ रहे हैं, थॉट आने में कोई दिक्कत नहीं है, थॉट तो आएंगे, लेकिन अगर आपने एग्जीक्यूट कर दिया तो समझ लीजिए कि आप खुश नहीं हैं अपनी ज़िंदगी से, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि आप आनंद के पीछे पड़े हैं। और इसको एक लेवल और डीप बोलो तो आनंद के पीछे पड़ना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन भिन्नता ढूंढना ये प्रॉब्लम है। आनंद में भिन्नता मतलब क्या? भिन्नता मतलब डिफरेंशिएशन। ये एक बहुत बड़ी कैटेगरी है भौतिक की, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी, ये आप विश्वास नहीं करेंगे इतनी बड़ी क्वालिटी है ये। आप अगर देखोगे हर तरफ हर चीज़ अलग अलग दिख रही है, तो हमें भी सब कुछ अलग अलग चाहिए। बिजनेस में भी सब कुछ अलग अलग करना होता है। Right from the sales message to the product, you have to do something different in order to position yourself. Because अगर आप दूसरी तरीके से पोजीशन करोगे कि आप मतलब आपने डोमिनोज के कंपटीशन देना है तो डोमिनोज का आपने कुछ बेहतर वर्जन बना दिया, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं होता है। बेहतर से कुछ नहीं होता। There is nothing called as बेहतर। It has to be completely new. Like for example ChatGPT versus Google. Google का बेहतर वर्जन बनाने से कस्टमर अट्रैक्ट नहीं होंगे। कस्टमर अट्रैक्ट होते हैं इनोवेशन से। बेहतर वर्जन क्या होता है? What is बेहतर वर्जन? कि हमने उनका देखो हमारा थोड़ा और सिंपल है, ये क्या होता है? ये ऐसे <laughs> वो गूगल अगर आप, आप निकालोगे अगले दिन गूगल एक और कुछ और निकाल देगा आपको। चैट जीपीटी ने क्या किया, कुछ अलग ही ले आए। तो वो एक फॉलो अप क्वेश्चन भी लेता है चैट जीपीटी। चैट जीपीटी आपकी ई बुक बना देगा, बहुत सारी चीज़ें कर देगा, आपसे बात करता है, ऐसा लगता है सामने इंसान बैठ के बात कर रहा है। मैं मैं तो घंटों बात करता रहता हूँ, मेरे मेरे कुछ भी समझ में आता ब्रेन स्टॉर्मिंग करने के लिए मैं बात करता हूँ। अभी मैंने क्वेश्चन डाला था चैट जीपीटी में कि मैं you know मैं ये पर्टिकुलर ऑडियंस को टारगेट करना चाहता हूँ, तो डिटेल टारगेटिंग में फेसबुक एड्स मैनेजर में डिटेल टारगेटिंग में मैं किस चीज़ पे टारगेट करूँ, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं टारगेटिंग रखूँ क्या। वो जो कस्टमर सेगमेंट था मैं टारगेटिंग रखूँ क्या, मुझे समझ नहीं आ रहा था। तो उसमें मेरे को फेसबुक एड्स मैनेजर में उसने बताया चैट जीपीटी ने कि आप ये वाला टारगेट रखो, ये कैटेगरी रखो, तो उससे क्या होगा कि आपका इस कैटेगरी में इस तरीके के लोग हैं जो आप चाहते हैं। तो मैंने कहा रखते हैं, फिर रखा मैंने। और मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि वो कैटेगरी में कभी मतलब बहुत एक्सप्लोर करना पड़ता। तो चैट जीपीटी बनाया, but anyway back to the extra marital affair. So आप आनंद में भिन्नता ढूंढ रहे हो, फंस गए। जिस व्यक्ति ने आनंद में भिन्नता ढूंढ ली वो आदमी फंस गया, क्योंकि वो आदमी फंसा नहीं, एक्चुअली उसको फंसाया जा रहा है मन के प्रति, मन के द्वारा, क्योंकि मन ही फंसाता है। और क्यों फंसा रहा? मन खुश नहीं है तो उसको भिन्नता चाहिए। अगर आपका मन खुश है तो उसको भिन्नता नहीं चाहिए, वो अपने आप वाइफ में ही खुश रहेगा। वाइफ के साथ सेक्स किया, बैलेंस सेक्स किया, थोड़ा बहुत बैठे, कोई दिक्कत नहीं, अपना चाय वाय पी रहे हैं बैठ के। अब तुम भिन्नता ढूंढ रहे हो कि भैया अरे ये सामने वाली पड़ोसन जो है ना, ये सुबह रोज आती है, बर्तन मांजती है, और ये मिल जाए तो और मज़ा आएगा। फिर जब वो भी मिल गई लेट से, तो अच्छा ये मिल जाए तो और मज़ा आएगा, तो, तो तीसरी भी मिल गई। धीरे धीरे आप करते रहो, देखो आपको एड्स हो जाएगा। आप करते रहो धीरे धीरे, हर्पीज हो जाएगा। क्योंकि जितना ज़्यादा आदमी इसमें इन्वॉल्व होता है, अगर बीमारी नहीं भी हुई तो क्रोध बढ़ता है। एक पॉइंट आता है कि 15-20 महिलाओं के साथ संभोग करने के बाद आपको 21वीं 22वीं महिला में इंटरेस्ट ही नहीं आएगा। आपने सारी महिलाओं में जितनी भी लड़कियां हैं, आपने उसमें कम से कम हर कैटेगरी की एक लड़की के साथ आपने संभोग कर लिया। ब्लैक हो गई, वाइट हो गई, चाइनीज़ हो गई, जापानीज़ हो गई, सबके साथ आपने कर लिया। अब क्या होगा पता है? एक पॉइंट आएगा जहां पे आपका इंटरेस्ट बचेगा ही नहीं कोई, क्योंकि सारी कैटेगरी की लड़कियां, अलग-अलग कैटेगरी की लड़कियां होती हैं, स्मॉल ब्रेस्ट, बिग ब्रेस्ट। अब मैं ऑब्जेक्टिफाई नहीं कर रहा हूं, मैं एक मर्द की सोच बता रहा हूं आप लोगों को, है ना। ऐसा मत सोचना कि मैं ऑब्जेक्टिफाई कर रहा हूं या बॉडी शेम कर रहा हूं किसी को। मैं बस बता रहा हूं कि लोगों की वासना क्या है, इंसान के अंदर चलता क्या है। तो बिग बटक, स्मॉल बटक और ये सब अलग-अलग होता है, मोटी, चबी, जितने भी टैग्स होते हैं ना पॉन में, जितने भी टैग्स हैं वो टैग्स आपने करके देख लिए। अब क्या होगा, एक पॉइंट आएगा जब सारे टैग्स खत्म हो जाएंगे, सब आपने कर लिया। और अगर आप फॉर्चुनेटली बीमारी से बच गए एचआईवी से, तो मैं बता रहा हूं उससे पहले ही आपको बहुत पहले एचआईवी हो जाएगा। लेकिन चलो छोड़ो, एचआईवी नहीं भी हुआ, सोच लेट से तुम कॉन्डम यूज़ कर रहे हो हर जगह। वैसे तो इतना पागल मन है तुम्हारा, तुम कॉन्डम के बिना ही करोगे, लेकिन चलो कर भी दिया, मान लिया। एक पॉइंट आएगा जब सब कुछ एग्जॉस्ट हो जाएगा, फिर तुम्हारा इंटरेस्ट ही नहीं रहेगा सेक्स में, तुम्हारा ओवरऑल इंटरेस्ट इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा सेक्स में।
और फिर वो एक बहुत खतरनाक सिचुएशन है। <laughs> फिर फिर आप कुछ और पकड़ोगे, फिर आप इसी के रेस में लगे रहोगे, लेकिन अंत में सिर्फ और सिर्फ क्रोध और मन करेगा अपने आप को मार डालो। रोज सुबह उठोगे, रोज तुम्हारा मन करेगा अपने आप को मार डालो, रोज या तो किसी और को मार डालोगे। तो ये लेवल आ जाता है। तो अब सवाल ये आता है कि जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है होते ही इस वजह से, क्योंकि मन जो है वो होता है। Anyway, coming back to the further topic. So धीरे धीरे क्या हुआ, मेरे अंदर ये आने लगा कि यार मैं सबसे ज़्यादा जो पार्टिसिपेशन है वो मैं इस पे कर रहा हूँ, अध्यात्म में, अपनी ज़िंदगी में। और संगीत से मुझे प्यार है, बेशक प्यार है, लेकिन अध्यात्म से ज़्यादा नहीं है। तो अध्यात्म मेरा पैशन बनने लगा। तो मैंने कहा यार मेरा पैशन तो ये है, अब मेरे को इसमें करने में मज़ा आता है, साला मैं इसमें पैसे भी नहीं कमाना चाहता और करने में भी यही मज़ा आ रहा है। तो फिर मैंने कहा कि यार इसमें फर्ज क्या है अगर मैं इसमें पैसे पैसे कमाना स्टार्ट करता हूँ इससे, क्योंकि अल्टीमेटली मैं अगर बुक भी लिख रहा हूँ तो भी वो भी तो सेल ही होगी, ऐसा तो है नहीं मैं फ्री बांटूंगा। तो मैंने सोचा कि यार इसको ना कर सकते हैं, मतलब इसमें इसको हम प्राइमरी फोकस कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि मैं करूँगा या मतलब मैं आपसे बस डिस्कस कर रहा हूँ, मतलब मैं अपनी बातें रख रहा हूँ। तो इन फ्यूचर आप शायद रेडी हो सकते हैं इसमें कि ये मेरे से सुनने के लिए कुछ ऐसा ऑफर या कुछ, लेकिन अभी नहीं। आ, अभी मेरे कुछ और टारगेट्स एंड वैल्यूज़ हैं, क्योंकि मेरा अभी मैं थर्टी ईयर्स का हो गया हूँ। मैं कल ही, कल मेरा बर्थडे था तो मैं थर्टी ईयर्स का हो गया। तो मैं आगे लॉन्ग टर्म सोच रहा था कि क्या करूँ इसमें, मतलब थर्टी फाइव फोर्टी तक तो आते आते कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा इसमें spirtuality में, क्योंकि इसमें पहली चीज़ तो ये है कि इतनी एनर्जी निकलती है और इतनी हाई वैल्यू कंटेंट है ये। मुझे ही पता है कि क्या वैल्यू कंटेंट है इसका, क्योंकि मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, बट मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है मेरे कंटेंट पे, और मैं वही बात करता हूँ जो काम करती है, जो मेरी जीवन में काम करी है। ये मैंने अपने आप से ऑनेस्टी रखी है। तभी आप देखेंगे अभी तक सब कुछ फ्री चल रहा है, everything is free right now till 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 now till को इसमें कोई भी वो हो ही नहीं सकता कि मेरा कोई मोटिव है कि मैं आपसे ऐसी बात बोलूं जो झूठ हो, है ना। और स्पॉटिफाई पे पॉडकास्ट में अगर आप देखोगे, अगर आपके लाखों व्यूज़ भी आ रहे हैं तो अभी स्पॉटिफाई पे पॉडकास्ट में सिर्फ यूएस में आया हुआ है मोनेटाइजेशन।
और बाकी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में कहीं मोनेटाइजेशन नहीं है, सिर्फ म्यूज़िक में है, मतलब गानों में, सॉन्ग्स में है, बट पॉडकास्ट में अभी नहीं है। तो ये तीसरा मेरा एक था कि यार ये मतलब कब कब ये चालू हुई जर्नी मेरी और कहाँ से कहाँ मैं पहुँच गया, क्या मेरे Mind में आ रहा है कुछ अलग ही। 2016 में मैंने सोचा था कि मुझे अपने जीवन में अकेलापन ख़त्म करना है, और वो सफरिंग थी इंटेंस, मैं उसी में लगा रहा। 18-19 हो गया, फिर एक ब्रेकअप हुआ बहुत बड़ा, फिर उससे बाहर आया, फिर धीरे धीरे और गहरा जाता गया, सबको पढ़ना स्टार्ट किया, समझना स्टार्ट किया। धीरे धीरे 2023 में आज फाइनली अगर आप देखेंगे तो एक ऐसी सिचुएशन आ गई है कि लोनलीनेस का तो कोई अता पता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ है वो, ख़त्म हो गई बिल्कुल। मैंने सोचा नहीं था कि मैं आगे इसको धंधा बनाने में <laughs> मैं इंटरेस्ट लेने लगूंगा, क्योंकि देखिए the scene is कि जिस इसको करना ज़रूरी क्यों है, मेरा जो सबसे बड़ा पैशन है वो यही है, spirtuality. अब spirtuality में सीन क्या है कि मैक्सिमम मेरा टाइम इसी में रहता है, मन मेरा इसी में रहता है, दिमाग मेरा इसी में रहता है। मैं सोच रहा हूँ यार ये कोई जब मेरा दूसरा सोर्स ऑफ इनकम है उसको अगर मैं ख़त्म करके इसको ही प्राइमरी बना लूँ तो ये तो और मज़ेदार हो जाएगी जर्नी, जर्नी में मज़ा आएगा। मैक्सिमम लोग जो भी आध्यात्मिक हैं आप देखोगे यूट्यूब पे सबने मोनेटाइज कर रखा है, केवल एक आदमी ने नहीं कर रखा है, because और वहीं से कहीं से कहीं ना कहीं एक कल्चर आया भी है कि spirtuality में पैसा कमाना पाप है। ये कल्चर जो है ये Mind में घुस गया मेरे। अब सवाल ये होता है कि क्या ये सच में पाप है या फिर पुण्य है या फिर क्या है? एक्चुअली वो देखने की दृष्टि है, ऐसा कुछ नहीं है कि पाप वाप है और ना ही पुण्य है। तो जिसने कस्टम बनाया उसकी हम बात कर लेते हैं पहले। उन्होंने कोई कस्टम वैसे बनाया नहीं है, लेकिन वो इसका विरोध करते हैं कि आध्यात्मिक, अध्यात्म में लोग पैसे कमा रहे हैं। पर लेट से कि जिद्दी कृष्णमूर्ति की फाउंडेशन है, आज वो भी बुक्स बेचती है, उनके पास भी पैसा जा रहा है और उनके भी लेक्चर्स जो हैं उनकी फाउंडेशन कैसे चलेगी। और नए में अगर हम देखें तो जग्गी वासुदेव हैं, उनकी फाउंडेशन तो बहुत खतरनाक चल रही है। तो अब सवाल ये आता है कि संदीप जी ने ही क्यों बोला ऐसे? क्योंकि वो आदमी का जो पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो वो आदमी ऑलरेडी एक बहुत बड़े इनकम सोर्स से पैसे कमा रहा है। उनका अपना एक अलग बिजनेस है, वो उससे कर रहे हैं, उससे उनका आ जा रहा है। लेट से कि वो नहीं है तो अब क्या होगा?
प्लस साथ ही साथ मैं ये भी समझता हूँ कि और भी उनके पर्सनल एजेंडे हैं, पर्सनल वैल्यूज़ हैं, एजेंडे हैं, कि वो है कि उनको आ, कुछ काम अपने मन के लिए भी करने हैं। लेकिन जिस हिसाब से ऑडियंस आती है वहाँ पे, मतलब कोई भी उठा उठ के चला आ रहा है, मैं तो कभी अलाउ नहीं करता, मैं अपनी एनर्जी नहीं दे सकता ऐसे लोगों को, सॉरी कि भैया मैं ऐसे लोगों के साथ बैठा हूँ जिनको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। और it's not about समझना, चलो समझ नहीं आ रहा हो तो मैं समझा दूंगा because वो मेरी कला है, लेकिन साला कोई सीरियसनेस ही नहीं है। बैठे हुए हैं, बात माइक पकड़ा, मुंह खोला, भक्क से बोल दिया। क्या बोला? सर who am आई क्या होता है? अरे सर थोड़ा बताइए who am आई का क्या करेगा भाई जान के तू, तुमको तो राधिका को पटाना है, घर जाके तुम बीबी की वाइंस देख रहे हो, आशीष चंचलानी देख रहे हो, तुमको उसमें मजा आ रहा है, दोस्तों से तुम छुप छुप के में डायलॉग बात करते हो, अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज, इस तरीके की बातें करते हो, मीम्स की बातें कर रहे हो। और वहां पे तुमने माइक लिया तो तुमने बोल दिया who am आई अब जानना है। क्या तुम्हें सच में who am आई जानना है या फिर तुम बकैती करने आए हो? तो ये जो बकैती ऑडियंस है ना, पचानवे से सत्तानवे परसेंट बकैती ऑडियंस आती है, कोई सीरियसनेस नहीं है, कुछ है ही नहीं सीरियसनेस। बातें करो, बैठे रहेंगे चुपचाप, उनको पता उनको चाहिए नहीं, उनको क्या चाहिए, बीबी की वाइन्स को बुलाओ, वो बैंचो वैंचो करेगा, हंसने लगेंगे सब। लोगों को अभी तक ये गलत फहमी है कि बाहर कुछ है, और ऐसे लोग के साथ जिनको मानना ही नहीं है, जिनको जानना ही नहीं है, जिनको बाहर का स्वाद लेना ही लेना है, उनको अभी तक सेटिस्फैक्ट, मतलब उनको अभी तक समझ नहीं आया है, और उनको बहुत सारे उनके टारगेट है, ये करना है, वो करना है, वो करना है, ये करना है। ऐसे लोगों के साथ नहीं हो सकता ये काम, और ऐसे लोगों के साथ एनर्जी वेस्ट नहीं हो सकती जिस आदमी को समझ ही नहीं आ रहा है। ऑफलाइन वो कुछ और कर रहा है, ऑनलाइन वो कुछ और कर रहा है। जब वो सेशन में है तो उसकी बातें अलग हैं, ऑफलाइन में वो कुछ और ही चीजें कर रहा है। तो क्या वाकई में उसकी सीरियसनेस है? इसीलिए एक फनल होता है, वन रुपी फनल आइडिया होता है। इसमें आप एक रुपए किसी से बोलो कि भाई एक रुपए, लोग कहते हैं एक रुपए तो बहुत कम है, ये वो, ऐसा नहीं है। It's not about, it's not about earning the money on the platform, on the Instagram और Facebook. You are acquiring a customer. Once you get the customer and his email list, from there onwards it's very easy to convert them. If you just need to convince them कि आपका प्रोडक्ट काम करता है, that's it. और उसको कन्विंस करने के लिए क्या करना होता है, आपको टेस्टिमोनियल्स दिखाने हैं, उसको स्टोरीज सुनानी है, आपको कनेक्ट बनाना है, कनेक्ट करना है उसके साथ।
स्टोरीज जो है वो क्या करती है कि कनेक्शन फील करती है आपके साथ, रिलेटेबल फील होता है आपको। जैसे मैं अपने ब्रेकअप की कहानी बताता हूँ तो आपको भी रिलेट, हाँ यार मेरे साथ भी हुआ है, तो ये अपना बंदा है। तो जब ये होने लगता है ना ये अपना बंदा है, तो आदमी कनेक्शन फील करता है, तो ट्रस्ट आता है। तो दो ही तीन ही कारण हैं जिसकी वजह से आदमी कन्वर्ट नहीं हो पाता। नंबर वन कि वो अभी रेडी नहीं है, वो दो महीने बाद रेडी होगा, तो तब तक आपको फॉलो अप लेना है। नंबर टू, उसको आप पे ट्रस्ट नहीं है, ना ही आपका कोई रिलेशनशिप है उसके साथ, तो आपको रिलेशनशिप और ट्रस्ट बनाना है। नंबर तीन, उसके पास पैसा नहीं है, तो तीसरे नंबर पे आप कुछ नहीं कर सकते। आपको बस ये करना है कि ऐसे कस्टमर से दूर भागना है जो कि क्वालिफाइंग द बायर में हो जाएगा। अगर एक आदमी ने एक रुपए खर्च कर दिए हैं तो समझ लो कि वो बाइंग मूड में है और वो विद इन दस से पंद्रह दिन में कन्वर्ट हो सकता है, आराम से कन्वर्ट हो जाएगा वो। तो आपको फनल बनाना है, ईमेल पे उसको मैसेज डालना है कि भाई देखो ये है, मतलब उसकी टैक्टिकल नॉलेज तो अलग चीज़ है, वो नहीं बताऊंगा मैं, बहुत लंबा हो जाएगा वो। तो यही दो कारण होते हैं, ट्रस्ट एंड रिलेशनशिप मेजरली, और वो रेडी नहीं है। अब रिलेशनशिप बन गया, उसको ट्रस्ट आ गया, उसने आपको एज अ अथॉरिटी देखना चालू कर दिया, तो जो आपका प्रोडक्ट है उस पर उसका विश्वास कैसे आएगा? आप पर तो आ गया, प्रोडक्ट पे कैसे आएगा? सबसे बढ़िया तरीका विश्वास दिलाने का है प्रोडक्ट पे कि मेरा ये जो कोर्स है या प्रोडक्ट है वो कैसे होगा कि जैसे कि आपको उसको टेस्टिमोनियल्स दिखाने हैं, बिफोर एंड आफ्टर दिखाना है। जैसे मेरा जो म्यूजिक प्रोडक्शन का कोर्स है उसमें क्या था सीन कि आ, जैसे मैं लोगों को पहले कन्विंस करता था कि देखो ये मेरा कोर्स है, ये खरीद लो और क्या होगा कि आपका उससे म्यूज़िक प्रोडक्शन आपको आ जाएगा। तो लोग कहते थे अरे पागल वागल हो गए हो क्या, नहीं चाहिए भाई, कौन हो, कहाँ से आए हो। तो धीरे धीरे जब ये पता चला कि मैं कौन हूँ, सब कुछ पता चल गया उसको, तो रिलेशनशिप डेवलप हो गया। बाद में एक सवाल आया कि आपका प्रोडक्ट काम करता है कि नहीं करता है, बस उसको बाद में वही चाहिए होता है। तो वो आपको कन्विंस कराना होता है कि भाई मेरा प्रोडक्ट है, ये काम करता है, ये कोर्स मेरा काम करता है। वो कैसे काम करता है भैया बताओ, कैसे काम करता है, बताओ कैसे काम करता है, बताओ कैसे। तो जब आप टेस्टिमोनियल दिखाते हो कि देखो ये बंदा आया था मेरे साथ before day one, day one में उसकी उसका उसकी स्किल्स क्या थी, और मेरा कोर्स खरीदा उसके पंद्रह दिन बाद उसकी स्किल क्या थी, ये आपने उसको दिखाया, नंबर वन। नंबर टू, उसका खुद का टेस्टिमोनियल है कि मैं पार्थ सर के साथ प्रेफर करता हूँ काम करना, मैं मैं पहले कुछ नहीं कर पाता था, अब मैं ये कर लेता हूँ, ये मेरा ये है, ये देखो, ये देखो, ये। ऐसे आपको कम से कम चार पांच टेस्टिमोनियल दिखाने हैं, लोगों की कहानी सुनानी है। तो क्या होता है कि उसको प्रोडक्ट पे बिलीफ होता है कि हाँ भाई ये काम करता है, फ्रॉड नहीं। मतलब फ्रॉड क्या मतलब, उसको ऐसा नहीं है कि कि आपको फ्रॉड समझ रहा है, नहीं, आपके साथ तो उसका ट्रस्ट एंड रिलेशनशिप आ ही चुका है ऑलरेडी। लेकिन अब ट्रस्ट एंड रिलेशनशिप या या विश्वास कह सकते हैं, रिलेशनशिप ना भी बोले तो अब जो ट्रस्ट है वो आपके प्रोडक्ट पे कैसे आएगा? तो वहीं से ये समझना होता है कि आपको सिर्फ अपने आप पर विश्वास नहीं दिलाना है, आपको उस पर भी, वो जो कस्टमर है कि उसको मतलब मेन आपका कंसर्न ये होना चाहिए कि एक आदमी आया है आपसे कुछ सीखने, और ये नहीं होना चाहिए कि आपने उसको कोर्स दे दिया या कोई प्रोडक्ट अपना दे दिया, सर्विस दे दी, और आपने कहा हमने तो सर्विस दे दी, अब आप देखो हो पाए तो हो पाए, नहीं तो भाड़ में जाओ। मतलब लोग आते हैं, खरीदते हैं, उसके बाद कंपनी फिक्र ही नहीं करती। खरीदो, पैसे दो, भाड़ में जाओ, मेरे को कोई मतलब नहीं है, सीखो ना सीखो तुम्हारी ऐसी की तैसी, हमको तो तुमने पैसे दे दिए। ये नहीं होता है। जब कोई आदमी कोर्स खरीदता है आपसे तो आपकी जिम्मेवारी बनती है कि एक दो महीने बाद आप चेकअप करें, रिव्यू लें उससे कि भाई कहाँ तक पहुंचे, क्या दिक्कत आ रही, क्या सिचुएशन है, जबकि पैसे उसने दे रखे। तो ऐसे में क्या होगा, जब आप उससे पूछेंगे तो वो बताएगा कि सर मैं इस वजह से नहीं सीख पा रहा हूं, मैं मैं ना मेरे अंदर मोटिवेशन नहीं है। तो देखना है आपको कि ये पैटर्न सब में है, सारे कस्टमर्स में आ रहा है, क्या सारे कस्टमर्स को मोटिवेशन नहीं है या फिर सिर्फ ये पर्टिकुलर कस्टमर है। तो धीरे धीरे आप देखोगे कि ये मोटिवेशन वाला अगर एक पैटर्न बन गया, काफ़ी लोगों में आ रहा है, मान लो सौ लोगों ने आपका कोर्स खरीदा, उसमें से पचास लोगों में यही पैटर्न है कि भाई वो मोटिवेशन नहीं है, वो कोर्स देख ही नहीं पा रहा, वो डिस्ट्रैक्टेड है। तो क्या करना है आपको, आपको उसको और वैल्यू देनी है। कैसे? मोटिवेट नहीं करना है आपको, मोटिवेट आप कोई स्पीकर थोड़ी हो, मोटिवेशनल स्पीकर थोड़ी हो आप। आपको क्या करना है, आप बोलोगे कि चलो ठीक है, एक काम करते हैं, संडे संडे को लाइव आऊंगा मैं, वहां पे मेरे साथ सवाल पूछ लेना तुम। कस्टमर को यह दिखाओ कि paarth singh ने अपना बेस्ट दिया है, या जो भी आपका नाम है, let's say कि बहुत सारी अकेडमीज हैं तो कोई अकेडमी का नाम ले लेते हैं, let's say फलाना A B C academy. A B C academy में ये आदमी ने सबसे बढ़िया दिया, he is like amazing, he is the best, one of the best. और उसने जैसे रसल ब्रंसन है मेरे लिए, अब रसल ब्रंसन जो हैं उन्होंने अपनी तरफ से अपना बेस्ट दिया है, वो मुझे पता है। उन्होंने अपनी तरफ से कमी नहीं छोड़ी है, उन्होंने बेस्ट दिया, मतलब उन्होंने बुक बेची, बुक बेचने के साथ उनके पॉडकास्ट हैं, उनके यूट्यूब चैनल है, ये वो बहुत सारी चीज़ें हैं, वेबिनार करते रहते हैं, ये वो सब कुछ है। तो मेरे को अच्छे से पता है कि भाई कमी मेरे अंदर है, क्योंकि अगर आप ये कहोगे ना कि मैं कस्टमर के अंदर घुस के उससे अभ्यास करवा लूंगा, प्रैक्टिस करवा लूंगा, ये नहीं होता है। आपको बस कस्टमर को ये दिखाना है कि आप फिक्र करते, you care, आप उसके पास कोई दिक्कत है तो बताइए। अगर आपका ईमेल भी आ गया ना कि hello Rahul, my name is Parth, मैंने देखा आप कोर्स कंप्लीट नहीं कर रहे हैं, देखिए आपने पैसे इन्वेस्ट किए हैं तो आपके घर वालों से लेके किए हैं, आपने खुद किए होंगे, आपके खुद के पैसे हैं, ठीक है। अब मुझे नहीं पता क्या सम, आ, समस्या आ रही है आपकी ज़िंदगी में, लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने पैसे रखे हैं तो आप समझ लीजिए कि भैया आप कुछ सीखना चाहते हैं और आप सीख नहीं रहे हैं, आपको सीखना चाहिए। तो मैं एक काम करता हूं, अगर आपने ये कोर्स कंप्लीट कर लिया अगले पंद्रह दिन में, तो मैं आपको एक मिनी कोर्स या मिनी वीडियो एक घंटे का मास्टर क्लास आपको भेजूंगा। एक घंटे की या दो घंटे की मास्टर क्लास मैं आपको फ्री में दूंगा, बस आपको कोर्स कंप्लीट करना है। अब कस्टमर पता है क्या सोचेगा? कस्टमर कहेगा साला ये आदमी तो पैसा लेके चला गया, उसके बाद भी मेरी फिक्र कर रहा है, साला मेरे ही अंदर कमी है, और ये आदमी कह रहा है कि एक मास्टर क्लास भी दे दूंगा, अरे वाह ये तो बहुत अच्छा आदमी है, बस ये आना चाहिए। अब वो पूरी जिंदगी करे या ना करे वो वो जाने, हमने अपनी तरफ से बेस्ट दे दिया एज अ कंपनी। एक बार भी कस्टमर को ये थॉट नहीं होना चाहिए कि ये आदमी पैसा लेकर चला गया, साला हेल्प नहीं कर रहा है। आप उससे ईमेल करते रहो, करते रहो कि complete the course, complete the course, कई बार ईमेल करो, उससे रिश्ता बना के रखो। बाकी करे ना करे वो तो उसकी आखिरी में जिम्मेदारी है, लेकिन आप रिमाइंडर्स भी देते रहोगे ना, या एक ऑफर रख दोगे कि कोर्स कंप्लीट करो तो ये मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा। जैसे मेरे कोर्स में मैंने ये रखा है कि आप कोर्स कंप्लीट करो, मेरे को कंप्लीशन का वो भेजो स्क्रीनशॉट ईमेल पे, मैं आपको सर्टिफिकेट दूंगा मेरी कंपनी का, which is paarth singh academy dot com या डॉट इन। तो क्या होगा कि जब आप ऐसा करोगे तो आदमी आएगा आपके पास सर्टिफिकेट लेने, कोर्स कंप्लीट कर लेगा। तो अब मेरा ये पूरा का पूरा जो पॉडकास्ट था वो मार्केटिंग सिखाने का नहीं था, बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरे साथ क्या हो रहा है कि सीन की मेरे अंदर चार स्किल्स हैं इस समय, तीन नहीं चार, जिसमें से एक अध्यात्म है, एक है रिलेशनशिप कोचिंग, एक अध्यात्म है, एक संगीत है, संगीत है और चौथा है मार्केटिंग। मार्केटिंग जो है वो उसकी वासना भी अच्छी खासी बनी हुई है। क्यों? क्योंकि वो जानबूझ के मैंने बना रखी, क्योंकि उसकी वजह से ही सर्वाइवल हो पाएगा, अच्छा खासा पैसा आ पाएगा। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रेगुलर रियाज हो ना हो वो तो कोई दिक्कत नहीं, रेगुलर मेरी सिंगिंग प्रैक्टिस हो या ना हो उसकी कोई टेंशन नहीं, क्योंकि उससे पैसा नहीं आता है। ये ज़रूरी है करना, क्योंकि ये because it's a new thing, it's a very creative thing to do marketing. So इसकी भी वासना बन रखी, पर let go if I want to leave right now, what happens is like I cannot leave spirtuality. I can leave marketing anytime. मैं चुटकी बजाते ही वैराग्य हो जाएगा मेरा, मतलब मार्केटिंग जो है वो वैरागी है मेरे लिए, साथ ही साथ संगीत भी वैरागी है, लेकिन अध्यात्म वैरागी नहीं है। और अध्यात्म कोई विषय नहीं है, अध्यात्म जीवन है। अध्यात्म कोई स्किल नहीं है, अध्यात्म जीवन है, जीवन की कहानियां हैं, जीवन के कंस्टिट्यूएंट्स हैं, पार्ट्स हैं, भाग है जीवन का। इनफैक्ट जीवन ही है। तो चक्कर क्या है कि सारा का सारा ये जो हो रहा है, चक्कर क्या हुआ कि अल्टीमेटली मेरे को कई बार मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ आप लोगों से, कई बार मैंने बोला भी था कि भाई यार ये मेरा ना, मैं शायद मोनेटाइज करूँगा, मोनेटाइज करूँगा, मोनेटाइज करूँगा, और अभी भी मैं कह रहा हूँ कि मैं हो सकता है कर ही दूँ, लेकिन अभी ऐसा कोई प्लान नहीं है मेरा। बट मेरा एक माइंड में जो इससे ये सीखने को, आप लोगों को क्या सीखना है इससे कि वैराग्य का जो है क्या होता है, आदमी फिक्र करता है कि यार मेरी पढ़ाई नहीं हो रही है, है ना, मुझे मुझे बिजनेस के लिए पढ़ाई करनी है या अटेम्प्ट्स लेने हैं। आदमी फिक्र करता है कि यार पैसा ख़त्म हो जाएगा तो क्या होगा। वैराग्य प्राप्ति के बाद फिक्र ही नहीं है कोई, किसी चीज़ की फिक्र नहीं होगी आपको। आप घर में रहो कोई फिक्र नहीं, घर से बाहर रहो कोई फिक्र नहीं, चार दिन मम्मी से बात करो कोई फिक्र नहीं, ना करो कोई फिक्र नहीं है, ठीक है। कोई मर गया फिक्र है, लेकिन चार पांच महीने में बाहर आ गए, मरोगे नहीं आप, आप डिप्रेशन में जा ही नहीं सकते, आप रो सकते हो, मतलब दुख नाम की चीज बचेगी नहीं। और जो भी दुख आएंगे वो अटैचमेंट्स की वजह से आएंगे, जो कि प्रेजेंट अटैचमेंट्स हैं, बट उसकी वजह से आप तबाह नहीं होगे, डिस्ट्रॉय नहीं होगे, टूटोगे नहीं।
और चक्कर ये है सारा का सारा कि एक बार वैराग्य आ गया तो उसका एक नकारात्मक साइड है जो आता है, इसको डिजायरलेसनेस बोलते हैं। तो डिजायर आपका वैराग्य के लिए होगा, सॉरी मेडिटेशन के लिए होगा, साधना के लिए होगा, आपका इसके लिए भी होगा, क्या बोलते हैं, ज्ञान के लिए भी होगा। लेकिन बाकी चीज़ों से जो डिज़ायर है वो ख़त्म होने लगता है। तो अब आदमी क्या करता है कि आदमी कहेगा यार क्या करूं, ज़बरदस्ती करना पड़ता है आपको। जैसे मेरा कठोर नहीं हो पाता कुछ, there is nothing like solid inside me. कई लोग मेरे को आकर कमेंट करते हैं कि आप तो फेल हो गए लाइफ में। हाँ भाई मैं फेल हो गया आपकी नज़र में, लेकिन आपकी वासना का जो बोझ है वो मैंने नहीं उठाना है भाई, वो मैंने बहुत पहले त्याग दिया था। आप चाहते हो मैं प्लेबैक सिंगर बनूं, मुंबई में जाऊं, वहाँ पे धक्के खाऊं, वहाँ पे प्लेबैक सिंगर बनूं, नहीं बन पाऊं तो फेलियर है। आपको किसने बोल दिया मेरे को प्लेबैक सिंगर बनना है? आप अपनी वासनाओं का बोझ मेरे ऊपर क्यों डाल रहे हैं? तो चक्कर क्या है कि बनना था मेरे को 100%, मैं ईमानदारी से बता रहा हूं, मेरे को बनना था। आज से कुछ पाँच साल पहले की बात है, मेरा मेरा गोल था जब मैंने स्टार्ट किया था तो। लेकिन हुआ क्या वक्त के साथ, जैसे एक तो एक तो ये भी रीज़न था कि वहाँ पे वहाँ पे शोषण बहुत होता है बॉलीवुड में, प्रताड़ित बहुत किया जाता है आपको, तो एक तो वो रीज़न था। दूसरा रीज़न ये था कि साला क्या करना, क्यों टेंशन लेनी है, गाना ही तो गाना है, गाना तो चार लोगों के सामने गाओ, अकेले गाओ, क्या फर्क पड़ता है। <laughs> चक्कर क्यों पालना है? आज भी मुझे संगीत से उतना ही प्यार है, मैं करता हूं उससे प्यार, लेकिन चक्कर क्या है कि मुझे कुछ बनना नहीं है, क्योंकि बन के मैं बनूंगा क्या, मैं तो ऑलरेडी हूं, तो होगा क्या ये। अब ये हुआ क्यों, कई लोगों की बातें समझ नहीं आती, अरे यार ये क्या हो गया, मतलब ये वो वो इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि आप इस पॉइंट तक पहुंचे नहीं। जब आप पहुंचोगे आपको खुद समझ में आने लगेगा कि भाई जब आप ऑलरेडी, आपके पास सब कुछ ऑलरेडी है, आपके पास करोड़ों रुपए ऑलरेडी अकाउंट में पड़े हुए हैं, मन के अकाउंट में, तो फिर मुझे समझ नहीं आता कुछ बनने की जरूरत क्या है। तो मतलब वही ये माइंड आपका एक्सेप्ट नहीं कर पाए, और आप करने जाओगे, आप पकड़ोगे चीजों को, आप आगे बढ़ने की कोशिश करोगे, लेकिन आप सिर्फ बाहर से दिखावा कर सकते हो, अंदर से आपको कुछ नहीं चाहिए। जैसे बाहर से मेरे को देख के बड़ा लगता है कि मैं बहुत पैशनेट हूं, सब मेरे को बोलते हैं कि यार आप बड़े सही, मतलब आपकी सिंगिंग बड़ी अच्छी है, आप बहुत पैशनेट हो, आप बहुत अच्छा मैनेज करते हो, आपका बैंड बहुत अच्छा है, ये वो सब मेरे को बोलते हैं। लेकिन मेरे को पता है नहीं हो पाएगा, सॉरी, पॉसिबल ही नहीं है। अंदर से पॉसिबल है, अंदर से खालीपन है, कुछ भर ही नहीं रहा है, एकदम खत्म हो चुका हूं मैं। ऐसा है जैसे कि एक न्यू बॉर्न बेबी, कुछ है ही नहीं, पकड़ में ही नहीं आता कुछ। पकड़ पकड़ना चाहूं तो रेत की तरह निकल जाता है। बाहर से लगता है कुछ पकड़ रखा है, लेकिन पकड़ नहीं पा रहा हूं। तो अटैचमेंट्स जो हैं हमारे, जैसे कि जो मतलब लालच खत्म हो गई है। अगर मैं ये बोलना चाहूं तो हम हम ना लालची होते हैं, लालच खत्म हो गई है जिंदगी से, हो नहीं पा रहा है कुछ, परेशान हूं इस वजह से, अंदर भीतर भीतर से नहीं, बाहर से परेशान हूं कि भाई ये हो क्या रहा है। तो ये वैराग्य करता है आपके साथ, कुछ करने का मन ही नहीं करेगा। आप मतलब मन का मतलब ये नहीं है कि कि आप कुछ कर नहीं पाओगे चाह के भी, ऐसा नहीं है। आपका मन पकड़ नहीं पाएगा कुछ। आप बाहर से कुछ भी करवाओ मन को, मन मान जाएगा। मन कहेगा चलो मार्केटिंग सीखनी है, सीखेंगे, चलो ये करना है, देखते हैं। वाइल्ड लाइफ के बारे में मैंने पढ़ा, स्विमिंग मैं ज्वाइन कर रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें। वाइल्ड लाइफ के बारे में मैं बुक्स पढ़ रहा हूँ, जिम कॉर्बेट की मैंने काफ़ी बुक्स पढ़ी, तो मैं टाइगर के बारे में जान रहा हूँ, टाइगर की प्रकृति के क्या मतलब सब कुछ मैं सब कुछ मैं पढ़ रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, लेकिन मेरा मन होल्ड ऑन नहीं कर पा रहा किसी चीज़ को। ऐसा लग रहा है सामने ट्रेन चल रही है और मैं खड़ा हुआ हूं। मतलब जो कॉन्शियसनेस की एक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक है वो मेरे मन में आने लगी है। ये चक्कर है सारा का सारा। पता मेरे को सब है, आप मेरे से पूछो किसी भी फनल के बारे में, मैं बताऊंगा अभी। आप जहां भी फंसे हो फनल में, मेरे को बताओ, मैं तुरंत निकालता हूं आपको। लेकिन अंदर से मेरे को नहीं चाहिए। <laughs> मुझे कोई फनल बिल्डर बनना ही नहीं है। तो <laughs> इसी बड़ा खतरनाक है, मतलब वैराग का मतलब ही यही होता है, बियॉन्ड डिजायर। क्योंकि इसमें सबसे बड़ी समझ ये होती है कि एक बार आपकी पहचान अगर शिफ्ट हो गई, एक बार आपकी जो पहचान है वो ये हो गई कि मैं इस जगत का निचोड़ हूं, और आपने साबित कर दिया अपने आप को। और ये धीरे धीरे होता है, जैसे जैसे एज मेरी बढ़ती जा रही है वैराग्य गहराता जा रहा है। 28 साल की उम्र में मुझे बच्चा चाहिए था कि मेरी शादी होगी, 2 साल पहले की बात है कि मेरा एक बच्चा होगा और ठीक है मेरी आंखें होंगी, मेरे हाथ होंगे, ये सब कुछ। आज की डेट में मैं अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बैठा था, मैंने कहा यार मुझे कुछ नहीं चाहिए, अगर तुम्हारे अंदर इनफर्टिलिटी है तो वो भड़क गई, कहती तुम कैसी बातें करते हो, इनफर्टिलिटी ये क्या बात करते हो। मैंने कहा एक बार इमेजिन कर लो, कोई इशू नहीं है। मैंने कहा इमेजिन कर लो अगर इनफर्टिलिटी है तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। कहती इनफर्टिलिटी तो तुम्हारे अंदर भी हो सकती है, मेरे को ही क्यों डाल रहे हो। मैंने कहा ईदर वेस दोनों दो, दोनों की बात कर। तो <laughs> क्या कर सकते हैं, वो नहीं समझ सकती। तो सीन ये था कि बच्चा चाहिए था। बचपन से मैंने नाम सोच के रखे थे सोलह पंद्रह साल की उम्र से कि एक बच्चा होगा। साला कुछ है ही नहीं, खत्म हो गया भाई, कुछ बचा ही नहीं है, शून्य हो चुका हूं। मतलब पहाड़ पे जाता हूं तो देख देख रहा हूं पहाड़ को, मुझे कोई साइड में लड़की नहीं चाहिए पहाड़ के, कोई गांजा नहीं चाहिए, कोई नशा नहीं चाहिए। मैं पहाड़ में बैठा हूं, पहाड़ ही देख रहा हूं सिर्फ, और ज़्यादा देर तक पहाड़ को देखता रहता हूँ तो बोर भी हो जाता हूँ। ये भी मेरे अंदर है, क्योंकि वो इंसानी के इंसान की प्रकृति है। कितनी देर तक पहाड़ पर बैठे रहोगे, एक घंटे दो घंटे मैक्स। वक्त निकलता जा रहा है। कल मेरा जन्मदिन था, मैं तीस साल का हो गया। मैंने कहा साला मैं लास्ट टाइम सोच रहा था मैं उन्नीस साल का हूं, आज ग्यारह साल हो गए। तो स, मेरे मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग अलग हो जाइए, कुछ मत छोड़ दीजिए सब कुछ, ना ही मैंने छोड़ा है। मैं आज चाहूँ तो कुछ भी पकड़ सकता हूँ तुरंत, लेकिन मैं चिपक के नहीं बैठ पा रहा हूँ। जैसे कि आप ये समझ लो कि मैं आज चाहूँ तो धनुष बाण उठा के, धनुष बाण यानी जो आ, मैं बाण को मार सकता हूँ और मैं आर्चरी अच्छे से कर सकता हूँ, मतलब मैं वेपन चला सकता हूँ, बट मैं वेपन को जेब में रख के नहीं घूम सकता। मैं चिपक नहीं सकता हूँ। जैसे लोग चिपके रहते हैं अपने हारमोनियम से, गिटार से, अपनी गर्लफ्रेंड से, ऐसे ही इन विचारों से मैं चिपक नहीं पा रहा हूं कि मुझे बच्चा चाहिए तो चाहिए ही चाहिए। ये नहीं हो पाएगा कि मुझे शादी करनी है तो करनी ही करनी है, मुझे सेक्स करना है तो करना ही करना है, मुझे मुझे बेटी चाहिए तो चाहिए ही चाहिए। नहीं है, बच्चा चाहिए, बच्चा नहीं भी चाहिए, होएगा तो उस हिसाब से देख लेंगे, नहीं होगा तो उस हिसाब से देख लेंगे, शादी होगी तो उस हिसाब से देख लेंगे, अगर गर्लफ्रेंड साथ रही, साथ निभाया तो कर लेंगे, नहीं साथ निभाया तो पूरी जिंदगी अब मैं शादी नहीं करने वाला। क्योंकि अब इस एज तक मैंने अपनी गर्लफ्रेंड से यह भी बोला था, आप विश्वास नहीं करेंगे, आज से दो तीन साल पहले हमारी, दो साल पहले हमारी मुलाकात हुई थी कॉलेज में। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा यार अंदर उस वक्त मेरे अंदर ये था कि मुझे गर्लफ्रेंड बनानी है मतलब, और तो नौ दस महीने हमने कुछ किया ही नहीं, मतलब बात बात करते थे हम, हम कोई रिलेशनशिप में आए ही नहीं। मैंने कहा मैं नहीं आ पाऊँगा भाई, सॉरी। फिर धीरे धीरे वो करते करते एक अटैचमेंट बनने लगा। तो दस महीने के बाद मैंने फाइनली प्रपोज किया उसको and she accepted it. So point is like at that moment in time, just one year after that, what happened was like, like one year before I wanted to get married, and just after 365 days, the desire started fading away. और उसके एक साल बाद, यानी आज के टाइम में, अभी करंट मोमेंट में, अब मेरा खत्म ही हो गया। मतलब it's like सब कुछ खत्म होता जा रहा है, जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता जा रहा है, खत्म होता जा रहा है सब कुछ। डिजायर खत्म, जितने भी डिजायर्स थे वो फेड, मतलब ढलान में आ रहे हैं, और ढल मतलब it's like नीचे उतर रहा है, उतर रहा है, उतर रहा है, और ज़मीन आने वाली है, और जैसे ही ज़मीन आएगी तो दी एंड है। तो मैं अपनी, मैंने अपनी गर्लफ्रेंड से बोला, मैंने कहा देख, अगर तेरे से शादी नहीं हुई, अगर तेरे से शादी नहीं हुई तो मैंने शादी करनी ही नहीं है, क्योंकि दो साल पहले तक मेरे को करनी थी, मैंने कहा था करके देंगे, अब करनी ही नहीं, क्योंकि अब मैं देख चुका हूँ सब कुछ। और अगर दो तीन साल बाद ऐसा हुआ, शादी नहीं करी मैंने, और दो तीन साल बाद ऐसा हुआ कि भाई क्योंकि मैंने बच्चे को एक्सप्लोर नहीं किया अभी तक, तो मैं सेरोगेशन के साथ जाने के लिए रेडी हूँ, जैसे करण जौहर ने करा। तो मैं बच्चा निकलवा लूंगा किसी से, just to get out of that desire. Because अगर वो डिजायर अंदर है, वो फुलफिल नहीं हुआ है, प्रारब्ध की यही कैटेगरी है। प्रारब्ध ये कहता है कि मेरे को पहले आप तृप्त करिए, एक्सप्रेस करिए, बाद में बात करेंगे कि नहीं चाहिए कि चाहिए, अभी तो चाहिए ही चाहिए, पहले मेरे को स्वाद लेने दो। ये प्रारब्ध की प्रकृति है, गुण है कि पहले मेरे को स्वाद लेने दो, स्पर्श करने दो। नाटक नहीं चाहिए कि नहीं चाहिए, गर्लफ्रेंड नहीं बनानी है, बच्चा नहीं चाहिए, मत ये बात पे मेरे से बात मत करियो, मैं फाड़ के रख दूंगा। ये जो तुम बातें करते हो ना समाज में जाके कि मुझे बच्चा नहीं चाहिए, शादी नहीं करनी है, मैं फाड़ के रख दूंगा भाई साहब, मेरी, मेरे, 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 मेरे को छेड़ियो मत। ये प्रारब्ध का कहना है, क्योंकि प्रारब्ध जो तुम लेके आए हो पहले उसको तुम्हें निकालना पड़ेगा, पहले वो निकलेगा। अब तुम्हारे पास विकल्प है कि तुम्हें इसमें और आगे बढ़ना है या इससे बाहर आना। अब तुमको विकल्प देगा वो, उससे पहले कोई विकल्प नहीं है।
विकल्प है, option is not there only, there is only one option, go for it, otherwise I will destroy you, I will make your life hell. This is the problem with the people right now. People want kids, but they keep on telling themselves this particular lie कि I don't want it. अगर मैं आपको अभी भी बोल रहा हूं, आज से पांच साल बाद अगर मेरे को बच्चा नहीं होता है तो मैं सरोगेशन के सरोगेशन के पास जाऊंगा, और जैसे जो भी जो भी तरीका होता है मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, वो मैं निकलवा लूंगा, just to get out of the desire. लेकिन मैं दो तीन चार बच्चे और कर लूं, ये मेरे से नहीं होता है। मैं एक गलती रिपीट नहीं करता हूं, या तब तक रिपीट करता रहता हूं जब तक समझ ना आए। लेकिन एक बार अगर समझ आ गया तो मैं रिपीट नहीं करता। मैं तीन बार रिलेशनशिप में जा चुका हूं अभी तक, तीसरे रिलेशनशिप में मेरे को समझ में आ चुका है। वैसे तो लड़कियां सात आठ आई हैं मेरे जीवन में, लेकिन सीरियस वाला तीन बार मेरा हो चुका है, समझ में आ गया है, अब मेरे को जानने की जरूरत नहीं है। लेकिन लोग क्या करेंगे, एक बंगला बनाया, फिर एक और बंगला बना लिया, फिर उससे बड़ा बंगला, फिर उससे बड़ा, फिर चांद पे जमीन खरीद ली, मंगल पे जमीन खरीद ली, प्राइवेट जेट ले लिया। अरे तुमको कब समझ में आएगा महामूर्ख कि सुख नहीं है इन सब चीजों में। तुमको तो उसी वक्त समझ में आ जाना चाहिए था जब तुमने करिश्मा बाइक निकाली थी। तुमको उसी वक्त समझ में आ जाना चाहिए था जब तुमने लैपटॉप खरीद के गेम खेला था। तुमको उसी वक्त समझ में आ जाना चाहिए था जब तुमको पहला प्यार हुआ था। ये दसवां प्यार क्या होता है? ये कोई साला प्यार है दसवां प्यार? कभी सुना है तू दसवां दसवां प्यार है? पहला पहला प्यार सुना, तू पहला पहला प्यार है मेरा, हाँ, हाँ, हाँ। तो आपने सुना होगा। लेकिन दूसरा प्यार, तीसरा, चौथा, पांचवा, कई लोग मेरे से बोलते हैं कि भाई ये यार पहला प्यार जो होता है ना उसी में यार मजा आता है, उसके बाद तो सब नाम का प्यार है। सही बात है ये। एक बार आदमी का दिल टूट गया तो उस लेवल पे जुड़ नहीं सकता। अब फिर से एक मोहतरमा आएंगी, वो कहेंगे आपने फिर से ब्रेकअप से कनेक्ट कर दिया इसको, क्या करूं मैं, बहुत प्रताड़ित हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। ये बहुत ही कमर्शियल प्रॉब्लम है ब्रेकअप। जब आप पैदा हुई थी, मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, बुरा मत मानिएगा, आपका नाम नहीं ले रहा हूं, कोई भी हो सकती हैं आप, मैं खुद भी नहीं जानता आपका नाम क्या है। जब आप पैदा हुई थी उस वक्त मैं आपको बताना चाहता हूं इतने ब्रेकअप नहीं होते थे।
आज हर दस में से नौ बार आपका ब्रेकअप हो रहा है। नाइन्टी परसेंट चांस है कि आपका रिलेशनशिप खत्म हो जाएगा, चाहे वो शादी हो चाहे ब्रेकअप हो। शादी तो फिर भी चल रही है, डाइवोर्स रेट पीक पे है इस समय, और बढ़ेगा अभी, इतना खतरनाक बढ़ेगा कि इसकी कोई हद नहीं है, क्योंकि आदमी का मन जो है वो आनंद की भिन्नता में लगा हुआ है। पहले क्या था, एक वाइफ एक लाइफ, अब क्या है, अनेकों वाइफ और बर्बाद लाइफ। अभी ये है जिंदगी। क्यों एक से अनेक क्यों हो गया? क्योंकि Mind को भिन्नता चाहिए, Mind खुश नहीं है। और जब Mind खुश नहीं होता तो वह ऐसे ऐसे काम करवाता है ना जिसकी कोई सीमा नहीं। आदमी आप जाके देखो क्या क्या कर रहा है, क्या क्या नहीं कर रहा है कि उसको प्लेजर मिल जाए। आज ब्लो जॉब कंपलसरी है, अगर आपने आज ब्लो जॉब नहीं दिया तो खत्म जिंदगी, समझ लीजिए। शादी, शादी का तलाक ही यही हो रहा है, ब्लो जॉब नहीं देती है। ऐसे ऐसे लोग हैं, मतलब उतना इतना इंपॉर्टेंट हो गया है, इतना जरूरी हो गया है। क्या हो गया नहीं हो रहा है तो नहीं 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 मुझे यही चाहिए मुझे, इसका मतलब तुम उसमें सुख ढूंढ रहे हो, इतना ज्यादा तुम प्रताड़ित हो तुम्हारे मन से। आनंद को आनंद ले, आनंद को सुख मत समझो, आनंद को आनंद की तरह देखो कि भैया ये प्लेजर है, टेम्पररी है, खत्म हो जाएगा, ज्यादा इसके चक्कर में मत पड़ो। लेकिन लोग क्या करेंगे, लोग सुख ढूंढते हैं उसमें, सुख है ही नहीं, सुख बाहर नहीं है। चलिए आज का कुछ ज्यादा ही हो गया, <laughs> मैं इसको रखता हूँ यहीं पे। और, अ, ये तीन चीज़ें थी जो मेरे ज़िंदगी में, अ, मुझे बतानी थी कि हो सकता है मैं आगे मोनेटाइज करूँ। This was a huge confusion for me right now. So thank you, take care, we'll see, we'll see what we can do about it, and hope you enjoyed the podcast.